नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल BABA AYURVEDA में स्वागत है। और आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे नागफनी के पौधे के बारे में। नागफनी का जो पौधा है वह थुअर की ही एक प्रजाति है, मतलब कैक्टस की प्रजाति है। यह एक कांटेदार वनौषधि है। इसे वज्रकंटका, नागफना, हत्था थुअर व नागदाली के नाम से भी जाना जाता है। इसके पत्ते नाग के फन की आकृति के गद्दमदार नुकीले कांटों से युक्त होते हैं। इन्हीं पत्तों के ऊपरी सिरों पर इसका फल लगता है। फल लगने से पहले फल के ऊपर बहुत ही सुंदर पुष्प लगता है, जो प्राय पीले या संतरी रंग का होता है। यह पुष्प सूख कर गिर जाता है, तब फल बनने लगता है। यह फल पकने पर लाल रंग का हो जाता है। इसके अंदर से भी लाल रंग का पदार्थ निकलता है। इसका स्वाद कंठ को भेदने वाला हल्का मीठा होता है। यह प्रकृति में बहुत गर्म है। नागफनी के फायदे की बात करें तो इसका प्रयोग गठिया व बाय दर्द में, सूजन में, कब्ज व दस्त में, आंतों की समस्या में, कोलेस्ट्रॉल कम करने में, पाचक क्रिया सुधारने में, वजन घटाने में, त्वचा के निखार के लिए, कैंसर रोग में, स्पेशल मुंह के कैंसर में, हड्डियां मजबूत करने के लिए, अनिद्रा में, टाइप टू मधुमेह में व अल्सर में किया जाता है। नागफनी का पौधा पहले बहुत प्रचलित था, क्योंकि उस समय हिंदू परंपरा के अनुसार जो कर्णछेद संस्कार बच्चों का किया जाता था वह इसी नागफनी के कांटों से किया जाता था, ताकि कान में ज़्यादा सूजन ना हो। कब्ज की शिकायत में इसके दो से दस बूंद दूध को पतासे में डालकर खाने से कब्ज की शिकायत तुरंत दूर हो जाती है। सूजन के लिए आप इसकी पत्ती लें और इन्हें आंच पर पकाएं। पकाने के बाद इस पत्ती को बीच से फाड़ दें और सूजन पर लगाएं। आप देखेंगे कि कुछ समय बाद आपकी सूजन में दर्द कम हो रहा है और सूजन में भी आराम है। मधुमेह में इसकी पत्तियों का अर्क पिलाने से बहुत लाभ होता है। इसके पत्तों के गुद्दों को भूनकर अंडकोश पर लगाकर ऊपर से लंगोटा पहनने तो इससे हाइड्रोसेले की समस्या, अंडकोश में पानी भरने की समस्या भी ठीक हो जाती है। जिनको भयानक खांसी है उसमें आदिवासी लोग क्या करते हैं कि इसका जो फल होता है, फूल के नीचे का भाग उसे तोड़ लेते हैं और कांटे हटाकर आंच पर भूनकर फिर काली मिर्च व नमक लगाकर खिलाते हैं। इससे खांसी में पहली बार ही प्रयोग करने से आराम मिलना शुरू हो जाता है।
इसी तरह नागफनी के बहुत ज़्यादा नुस्खे व जानकारी है। बाकी आप इसे किस नाम से जानते हैं व इसके बारे में क्या जानकारी है, कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि नागफनी की जानकारी और भी प्रबल हो जाए। दोस्तों, नागफनी में सिर्फ बड़े कांटे ही नहीं होते हैं, इसमें छोटे-छोटे कांटे भी होते हैं जो हाथ में लगने के बाद आंखों से कम देखे जाते हैं। तो कभी भी इसका प्रयोग करने जाए तो सावधान रहे। नागफनी का दूध हमारी आंखों के लिए बहुत नुकसानदायक है। इसके दूध से आंखों को ज़रूर बचाए। बाकी इस्तेमाल करने से पहले अपने वैद्य से सलाह लें या उनके साथ में रहकर प्रयोग करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो दोस्तों, नागफनी की यह जानकारी आपको अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें और आगे भी ऐसी ही जानकारी आपको प्राप्त होती रहे इसके लिए BABA AYURVEDA चैनल को अभी सब्सक्राइब करें जो कि बिल्कुल फ्री है। जय हिंद, जय आयुर्वेद।